आठ नवंबर 18105 यही वो एतिहासिक तारीख है जब महराष्ट्रा के एहमदनगर जिले के देवगाओ अकोले के एक महादेव कोली आदिवासी परिवार में सह्याद्री के शेर राघोजी भांगरे का जन्म हुआ. यह वो वक्त था जब मराथा सामराज्य में ब्रिटिश शासन के खिलाफ असंतोष और विद्रोव की चिंगारी सुलग रही थी. अंग्रेजों ने सह्याद्री के लोगों को अपना गुलाम बना लिया था. मजबूरी में लोगों ने साहुकारों से धन उधार लेना शुरू कर दिया था, जिसका फायदा उठाकर साहुकारों ने उनका शोशन करना और उनकी जमीन हतियाना शुरू कर दिया. इस अराजकता से कुरूध होकर रागोजी भांग्रे ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ बगावत का जंडा बुलंद कर दिया. और अपने क्षेत्र को ब्रिटिश शासन से मुख्ट भोशित कर दिया. रागोजी भांग्रे ने ब्रिटिश खजाने को लूट कर लोगों में बातना शुरू कर दिया और नासिक जिले के इगत पुरी, त्रयम के श्वर्थ, सुर्गना, पेट और कल्विन में सहुकारों के शोशन के खिलाफ लड़ाई छेव दी तुना में उन्होंने ब्रिटिश सरकार की मुखालपत का पर्चम लहरा दिया अंग्रेजों का जो प्रतिरोध है वो तो भारत में उस दिन से शुरू हो गया था जिस दिन से भारत के अंदर उन्होंने अपना वर्चत स्तापित के रड़े की कोशिश की थी करीबन 200 ऐसे विद्रोह है जो जगे जगे पे अंग्रेजों का प्रतिरूत किया गया 1839 में रागोजी भांगरे ने रतंगर किले और सुनागर किले को अपने कपड़े में कर लिया जिससे परेशान होकर ब्रिटिश सरकार ने विद्रोहियों के बारे में जानकारी दुटाने की कोशिश शुरू कर दी लेकिन उसे कुछ भी हासल नहीं हो सका इसी दौरान धन और बक्षीश के लालच में महराष्ट्रा के चितपावन ब्राह्मन और मारवाडी बनिये अंग्रेजों से मिल गए और उनके लिए मुख्बिरी करने लगे मुख्बिरों की सूचना पर एक रोज कैप्टन गिबन ने विद्रोहियों के एक दल को घेर लिया जिससे रागोजी भांग्रे के अस्ती साथी पकड़े गए उनमें रागोजी भांग्रे के भाई बापुजी भांग्रे भी शामिल थे मारवाडी बनियो और चित्पावन ब्राहमनों के कहने पर ही अंग्रेज पुलिस ने कोंकंड में डकैती के इलजाम में रागोजी भांग्रे के बेटे के घर पर छापा मारा लेकिन पुलिस को वहां से कुछ नहीं मिला इसके बावजूर पुलिस ने रागोजी की मा, भाई और भावी को पूछताच के नाम पर टॉर्चर किया ये खबर जब रागोजी तक पहुंची तो गुस्से से उनका खून खौल उठा उन्होंने अपने घरवालों से दुर्व्य बहार करने वाले पुलिस अधिकारी की गरदन मरोण दी और दस सिपाहियों को भी हलाक कर डाला रागोजी भांग्रे ने अंग्रेजों की मुख्बिरी करने वाले मारवारी बनियों और चितपावन ब्राहमनों की नाक और कान कात दिये जिससे भैभीत होकर वे सब गाव छोड़कर अकोले और संगम नेर भाग गए इस घटना से वौकलाए अंग्रेजों ने रागोजी भांग्रे को डिकेद भोशित कर दिया अंग्रेजों के जूल्म और नाइनसाफी के खिलाफ रागोजी भांग्रे के विद्रोव की मशाल 1845 में आसपास के इलाकों में भी धधिकने लगी उनका विद्रोव, पुने, सतारा और पुर्द्री तक फैल गया रागोजी ने कई किसानों की जमीन को जमीनदारों से मुफ्ट कराया और वे गरीबों के मसीहा बन गए रागोजी भांग्रे को मारने के लिए ब्रिटिश सरकार ने 200 सशस्त्र सैनिकों की एक चुकड़ी भेजी, लेकिन रागोजी के साथियों ने घने जंगल से गुजरते वक्ट ब्रिटिश सैनिकों की उस चुकड़ी पर हमला कर दिया इस हमले से घबराकर अंग्रेज सैनिक जंगल में सरवेरा की और भागने लगे रागोजी ने अपने साथियों के साथ मिलकर कई अंग्रेज सैनिकों को मार डाला इस लडाई में रागोजी को भारी मात्रा में गोला बारूड और बंदू के मिली रागोजी भांगवे और उनके लड़ाकों से मिली इस शिकस्त ने ब्रिटिश सरकार को हिला कर रख दिया जिस तरीके से भारत के किसानों को मुमीहीन मनाया गया उनके उपर अफीम की खेती नील की खेती थोपी गई लाकर के भारत के जो जुलाथे उनको तबाकिया गया राजाओं की सेनाओं को तबाकिया गया वसेनिक क्या करे कहा जाए उन तक को प्रभावित कर रहे थे अंग्रेजों ने रागोजी भांग्रे को पकरने के लिए तमाम हत्कंडे अपनाए, लेकिन उनके हाथ फाली रहे आखिरकार ब्रिटिश सरकार ने रागोजी भांग्रे को पकरने के लिए 5,000 रुपये और एक गाउं के इनाम की घोशना कर दी नतीजा ये हुआ कि भारी इनाम के लालच में किसी मुक्बिर ने ब्रिटिश सरकार को रागोजी भांग्रे और उसके साथियों के ठिकाने का पता बता दिया उसके बाद ब्रिटिश सेना ने जुन्नार में रागोजी भांग्रे और उनके साथियों पर हमला बोल दिया अंग्रेजी सेना और रागोजी भांग्रे के लड़ाके आमने सामने आ गए। रागोजी और ब्रिटिश सेना के बीच भयन कर युध्ध हुआ। इस लड़ाई में ब्रिटिश आर्मी की जीत हुई। इस जीत के बावजूद ब्रिटिश सरकार रागोजी भांगरे को पकड़ने में नाकाम रही। वे जुन्नार के बजार का फाइदा उठाकर सुरक्षित बच निकले। लेकिन उस लड़ाई में रागोजी ने अपने कई साथियों को खो दिया। जिसके बाद उन्होंने भूमिगत रहकर एक बार फिर आदिवासी लड़ाकों को इकठा किया और पुरंदर में विद्रों क चिंगारी भरका दी। लोगों को तोप के मुझे लगा के गुलों से उड़ाया गया। गाओं के गाओं जो हैं उनका नाम मिटा दिया गया नक्षे के उपर से। उनको जलाया गया, मारा गया। पतला आज भी ऐसे ऐसे गाओं मौजूद हैं जहां पेड़ हैं जिनकी लो 1847 में जब रागोजी भांगरे भगवान विठल को शद्धानजली देने के लिए पंधरपूर के मंदिर जा रहे थे, तभी लेटिनेंट जनरल गेल ने सेकरों पुलिस कर्मियों के साथ मंदिर को घेर लिया और जैसे ही रागोजी मंदिर में दर्शन करके बाहर निकले, वैसे ही उनको गिरफतार कर लिया गया. गिरफतारी के बाद रागोजी भांगरे को अदालत में पेश किया गया. शातिर गोरों ने इस बात का पूरा इंतजाम कर रखा था कि रागोजी को कोई वकील न मिलने पाए. नतीजतन रागोजी पर एक तरपा मुकदमा चला, उन के बाद 2 मई 1849 को उन्हें अहमदनगर की सेंटरल जेल में फासी के पंदे पर लटका दिया गया. इसी के साथ सहाधरी का ये शेर हमेशा के लिए धर्ती के आगोश में सो गया. उनकी शहादत पर महराश्ट्रा सरकार हर वर्ष 2 मई को रागोजी शहीद दिवस मनाती है. 2014 म महराश्ट्रा के ततकालीन मुख्यमंत्री पृत्विराज शवहान ने रागोजी भांगरे के नाम पर सरकिट हाउस का निर्मान भी करवाया था. रागोजी भांगरे के पिता रामजी भांगरे ब्रिटिश पुलिस में नौकरी करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने वो नौकरी छोड़ दी थी और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोव कर दिया था. गिरफतारी के बाद उन्हें अंडमान की सेलियूलर जेल में काले पानी की सजा सुनाई गई थी. ग्रागोजी भांगरे के दादा के सगे भाई बालोजी भांगरे भी क्रांतिकारी थे. उन्होंने पेश्वा के खिलाफ विद्रोव किया था और उन्हें तोप से ओड़ा दिया गया था. ग्रागोजी भांगरे के भाई बापुजी भांगरे ने भी अंडरेजों के खिला आप विद्रोह में हिस्सा लिया और शहीद हुए. Central Desk, Koli Times